Hello student, welcome back to CUET Adda247. This is Anita Sharma, your history mentor. Student, आज के सेशन में हम करने वाले हैं हमारी हिस्ट्री का चैप्टर टू, जिसका नाम है kings farmers and town, है ना। तो इस पूरे चैप्टर को हम बहुत अच्छे से रिवाइज करेंगे ताकि लास्ट मोमेंट पर हमारी जितनी अच्छी रिवीजन होगी उतने ही अच्छे तरीके से हम अपने क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे अपने एग्जाम में, चाहे वो आपका बोर्ड एग्जाम है, चाहे वो आपका CUET exam है ना। जब एक बार कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं तो चाहे जैसे मर्जी क्वेश्चन दे दे एग्जामिनर, तो आप उसका ठीक से आंसर कर सकते हो, राइट। तो हम इस पूरे चैप्टर को समझने वाले इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, राइट। तो हम स्टार्ट करते हैं kings farmers and town. तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके इंट्रोडक्शन पार्ट की, राइट। तो इंट्रोडक्शन पार्ट में हम क्या करेंगे कि हड़प्पा के डिक्लाइन होने के बाद और जब चीजें दोबारा से मतलब डिक्लाइन होने के बाद जब चीजें रीस्टार्ट होती हैं, तो रीस्टार्ट होने के बाद से फिफ्टीन फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स में जिस तरह से डेवलपमेंट होती है, तो उस डेवलपमेंट के बारे में यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होती है और पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी होती है, राइट बच्चे। तो यहाँ पर किस किस तरह से वो डेवलपमेंट होती है वहां पर हम चीजें जानने वाले हैं। तो यहाँ देखिए कि after the end of the Harappa civilization during a long span of the fifteen hundred years there was a several development in the different part of the subcontinent. तो हमारे पूरे इंडिया के अंदर इंडियन को ही, इंडिया को ही सब कॉन्टिनेंट कहा जाता था, है ना। तो पूरे इंडिया के अंदर किस तरह से डेवलपमेंट होती है फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स के दौरान। तो there was the, there was also the period, तो ये वो पीरियड होता है यानी कि हड़प्पा के डिक्लाइन होने के बाद और चीजें दोबारा से जब स्टार्ट हुई है ना, चीजें जब दोबारा से स्टार्ट हुई तो इनके बीच का जो फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स का टाइम देख रहे हो ना बच्चे, हम यहाँ की बात कर रहे हैं कि इनमें किस किस तरह के चेंजेस हुए। तो ये वो पीरियड था जब ऋग्वेद को कंपोज किया गया था। और ऋग्वेद को कब कंपोज किया गया था? Five fifteen hundred to one thousand B C E के अंदर ऋग्वेद को कंपोज किया गया था, राइट। और ये कौन कंपोज करेंगे? और ऋग्वेद जो था वो हमारा ओल्डेस्ट, हिंदुओं का ओल्डेस्ट वेद माना जाता है ना, ये तो आप जानते होंगे, ठीक है। चार वेद होते थे, कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद, है ना, ये चार वेद होते थे। सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। तो ऋग्वेद को कौन कंपोज करेंगे? ये वही कंपोज करेंगे जो इंदस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज के आसपास में जो सेटल्ड होंगे ना, जो जो भी लोग वहां पर रहेंगे, तो ये नदियों के किनारे बैठ करके और ऋग्वेद की रचना करेंगे, ठीक है। उसके बाद जेम्स प्रिंसेप जो थे, ये एक इंट्रोडक्शन पार्ट है, ये मत सोचेगा कि मैम ने ये पूरा कंप्लीट करा दिया, ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन है कि हम इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। उसके बाद जेम्स प्रिंसेप जो थे, एक ऐसे ईस्ट इंडिया कंपनी में एक ऐसे ऑफिसर थे जिन्होंने पहली बार, सबसे पहली बार इन्होंने ब्राह्मी और खरोष्ठी स्क्रिप्ट को डिसाइफर किया। कब किया? एटीन थर्टी एट के अंदर। कब किया था? एटीन थर्टी एट के अंदर। तो ब्राह्मी और खरोष्ठी ये स्क्रिप्ट थी, लैंग्वेज एक अलग चीज होती है, स्क्रिप्ट एक अलग चीज होती है। तो लैंग्वेज जो होती है वो बोली जाती है, है ना, और जो लिखने का तरीका होता है वो हमें स्क्रिप्ट बताती है, है ना। तो जैसे मैंने ये लिख दिया यहाँ पर, मान लो मैंने ये लिखा सीता, अब सीता स के ऊपर ई की मात्रा आई, त के ऊपर आ की आ की मात्रा आई, है ना, तो ये कैसे लिखा गया? तो ये स्क्रिप्ट होती है, लिखने का तरीका हमें स्क्रिप्ट बताती है, और इसको प्रोनाउंस किया सीता के रूप में तो वो लैंग्वेज होती है, ठीक है। तो इसी तरीके से दो स्क्रिप्ट थी, कौन सी? ब्राह्मी और खरोष्ठी स्क्रिप्ट थी। तो पहली बार डिसाइफर करने का क्रेडिट किसको दिया जाए? जेम्स प्रिंसेप को।
तो जेम्स प्रिंसेप ने काफी सारे अशोका के इंस्क्रिप्शंस को डिसाइफर किया, जिसमें अशोका ने अपने आप को क्या लिखवाया था, पियदासी और देवपिया लिखवाया था। तो देव पियदासी का मतलब होता है प्लीजेंट टू बी होल्ड, जिसको देखकर अच्छा लगता है। तो इस तरीके से उन्होंने डायरेक्ट अपना नाम अशोका ना लिखवा करके और अपना नाम दूसरे तरीके से यहाँ पर पियदासी और पिय, देवपिया के नाम से उसको लिखवाया। There were the few inscriptions which also referred, uh, the to the king as Ashoka. कुछ एक हमें इंस्क्रिप्शन से मिला उनको कि उन्होंने अपना नाम अशोका लिखा है, अदरवाइज तो वहां पर कोई भी ऐसा इंस्क्रिप्शन नहीं मिला क्योंकि उन्होंने अपने आप को अशोक ना लिखवा करके इन दोनों नामों से लिखवाया था। रीजन क्या था, क्योंकि अशोक जो था वो एक बहुत ही महान शासक थे, है ना, और वो नहीं चाहते थे लोग जो उनको कलिंग के बैटल से, यानी कि इतने, अ, लोगों के हत्यारे के रूप में उनको याद करें, है ना। तो कलिंग बैटल में काफ़ी सारे लोग मारे गए थे, तो उनके, उनके मरने का रीज़न अशोक को ना ठहरा जाए, इसलिए वो अपने आप को इस तरीके से लिखा करते थे, ठीक है। तो ये एक आपको डीप में पता चला होगा, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं अ, द अर्ली स्टेट, यानी कि 16 महाजनपदा। तो अब ये जो रीज-, ये जो पीरियड होगा ना बच्चे, इसमें आपने देखा ऋग्वेद को कंपोज किया गया है ना, और जो है अब नए नए इसमें सिटीज, टाउन्स और स्टेट्स बनने लगेंगे, महाजनपद बनने लगेंगे, तो इनमें इस तरह की डेवलपमेंट होने लगेगी, जिसकी वजह से अब वो पूरा का पूरा एम्पायर बनेगा। तो हम यहाँ पर जानते हैं कि किस तरह से जनपद बने, जनपद से महाजनपद बने और महाजनपद से ये एम्पायर बने। तो यहाँ की जर्नी जानते हैं। तो सिक्स सेंचुरी बीसी क्वेश्चन आता है कि ऐसा, ऐसी कौन सी सेंचुरी थी, ऐसा कौन सा दौर था जिसको इंडियन हिस्ट्री में एक मेजर टर्निंग पॉइंट कहा जाता है। तो ये आंसर आ जाएगा आपका सिक्स सेंचुरी। तो इसमें क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसी दौरान जो है वो बौद्ध धर्म और जैन धर्म का भी इमरजेंस हो चुका था, साथ साथ में सिटीज, टाउन्स, नए नए, अ, जो है वो स्टेट्स बन रहे थे, राजाओं का इमरजेंस हो रहा था। तो इन्हीं सब रीजंस की वजह से डेवलपमेंट जो हो रही थी पॉलिटिकल और इकोनॉमिकली, इन्हीं सब की वजह से इसको एक मेजर टर्निंग पॉइंट कहा जाता है जो पहले नहीं होता था, राइट। तो 16, अ, स्टेट जो होते थे, तो स्टेट को ही क्या बोला गया है, स्टे-, स्टेट को ही महाजनपद बोला गया है। तो जनपद मीन्स, जनपद क्या होता है, जनपद होता है जहां पर लोगों का ग्रुप एक ट्राइब के रूप में, है ना, कबीले के रूप में बस, अ, जो है वो सेटल्ड हो जाता था। तो यहाँ पर ये देखिए, मैं छोटे से एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पर बताऊंगी। मान लो ये पूरा का पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, तो यहाँ पर लोग ना अलग अलग ग्रुप्स में कहीं कहीं पर रहने लगेंगे, राइट, कहीं कहीं पर रहने लगेंगे। अब लोगों का ये जो ग्रुप होता है यही क्या कहलाता है, ये कहलाता है जनपद। ये क्या कहलाता है, जनपद कहलाता है। अब एक जनपद दूसरे जनपद पर अटैक करके अपना एरिया बड़ा कर लेगा, इसी तरह से ये यहाँ पर अटैक करके इसका एरिया बड़ा हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, बहुत सारे जनपद मिलकर किसका निर्माण करेंगे, ये महाजनपद का। किसका निर्माण करेंगे, महाजनपद का। और बहुत सारे महाजनपद, ये देखो, ये सारे बहुत सारे मिलकर के महाजनपद बनाएंगे, और बहुत सारे महाजनपद मिलकर के क्या बनाएंगे, पूरा का पूरा एक एम्पायर बनाएंगे, पूरा का पूरा एक क्या बनाएंगे, एम्पायर बनाएंगे।
जनपद को क्या बोला जाता है आज की डेट में, अगर मैं इसको समझाऊं तो डिस्ट्रिक्ट बोला जाता है ना। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट बना करके क्या बनते हैं, एक स्टेट बनाया जाता है, ठीक है, एक स्टेट बनाया जाता है और बहुत सारे स्टेट मिलकर क्या बनाती है, एक कंट्री बनाती है, ठीक है। समझ गए ना आज के टाइम में और पहले दोनों को मैंने बता दिया है ताकि आप अच्छे से इसको रिलेट कर सको, कनेक्ट कर सको। अब ये सारी चीजें हमें कहाँ से पता चलती है, ये सारी चीजें हमें टेक्स्ट बुक से पता चलती है जो कि प्राकृत और संस्कृत भाषा में लिखी हुई थी। द अर्ली स्टेट 16 महाजनपदास में अब हम आगे बात करने वाले हैं किस पर, मोस्ट महाजनपदास। अब ये जो ज-, ज-, महाजनपद बने इनमें आ, कौन रूल करता था, किंग रूल करता था, है ना। With some known as the, जिनमें से कुछ को जो है वो घानास और संगा के नाम से जाना जाता था, पर ओलिगेचीज होते थे। मतलब जो पर्टिकुलर एरिया होता है तो उसमें जो हेड होता है तो अब वो अपनी पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। किसी को आपको आर्मी देखनी है, किसी को आपको ये डेवलपमेंट करनी है, किसी का आपको ये पार्ट देखना है, तो इस तरीके से उसकी जो पावर होती थी वो शेयर हो जाती थी, है ना। तो इसको क्या कहा जाता है, इस सिस्टम को ओलिगेचीज कहा जाता है। Oligarchy where the power was shared by the number of the collectively called rajas. So each Mahajanapada had a capital city. तो हर एक महाजनपद की अपनी कैपिटल सिटी होती थी जो कि फोर्टिफाइड होती थी और उसमें सारी की सारी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज जो है वो होती थी, यानी कि रूल रेगुलेशंस कैपिटल से बनते थे और पूरे के पूरे उसमें, अ, महाजनपद में इसको रेगुलेट किया जाएगा। अब हम बात करते हैं अगले, अ, उसकी 16 महाजनपद की। तो ये थे आपके पूरे के पूरे 16 महाजनपद। कौन कौन से 16 महाजनपद थे यहाँ पर देखिए, ये हो जाएगा आपका, अ, मत्स्य हो जाएगा, सूरसेन हो जाएगा, कुरु हो जाएगा, पांचाल, इंद्रप्रस्थ और ये चेदी हो गया, वत्स हो गया, मगध हो गया, है ना, वैशाली और कौशल। ये सारे के सारे क्या होंगे, ये सारे के सारे आपके 16 महाजनपद होंगे। और इन 16 महाजनपद में से सबसे बड़ा और पावरफुल महाजनपद कौन होगा, ये होगा आपका मगध। इसके पावरफुल होने के रीजन क्या थे, तो यहाँ पर हम जानते हैं सी, सी, between six to four century BC Magadh in present day Bihar. तो पहले का मगध होता था, आज के टाइम में इसको बिहार के नाम से जानते हैं ना। तो, अ, become the most powerful Mahajanapada, सबसे पावरफुल जनपद म-, मगध था, है ना। क्यों था? Magadh was the reason. Magadh वो ऐसा रीजन था जहां पर जो सॉइल की फर्टिलिटी थी बहुत अच्छी थी, है ना। जो भी इसमें कल्टीवेशन की जाती थी उसकी उपज बहुत अच्छी निकलती थी, राइट, जिससे कि राजा के पास रेवेन्यू कलेक्शंस बहुत अच्छे आते थे और बाहर एक्सपोर्ट करने पर उनके, उनको पैसा मिलता था। इस तरह से उनकी इकोनॉमिकल जो डेवलपमेंट थी वो भी हो रही थी। और इसके साथ साथ में आयरन माइंस भी बहुत ज्यादा थी। तो पहले झारखंड जो था वो बिहार का ही पार्ट हुआ करता था, तो इसमें आयरन माइंस होने की वजह से वहां पर जो वेपन्स बनाए जाते थे, जो आर्मी में काम आते थे, डेली लाइफ के लिए जो टूल्स बनाए जाते थे, तो इसकी वजह से, आयरन की वजह से तो उनको बहुत बहुत ज्यादा फायदा मिला। साथ साथ में, अ, जो है वो रिवर के पास में लोकेटेड था, है ना। तो आपको भी पता है कि, अ, पाटलिपुत्र जो है वो गंगा रिवर के पास लोकेटेड है। तो यहाँ पर जंगलों के प-, रिवर के पास में जंगल वगैरह भी पाए जाते थे, रिवर से कम्युनिकेशन भी किया जाता था, है ना, जिससे कि वो लोकली भी और दूसरे दूर, दूर दराज के देशों से भी अपना अच्छे से ट्रेडिंग कर लिया करते थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम होता था। जंगलों में एलिफेंट्स पाए जाते थे जिसके जैसे वो आर्मी में काम आते थे, तो ये भी। और सबसे बड़ा तो ये था कि राजाओं का एम्बिशियस होना, है ना, तो राजा लोग होते थे एम्बिशियस बहुत ज्यादा होते थे कि हमें अपने लैंड को एक्सपेंड, एक्सटेंड करना है, तो किस तरह से हमें किस राज्य को कैसे जीतना है, तो ये जिस राजा के अंदर जील होती थी, एक, एक अपना एम्पायर बड़ा करने की एक जिद जो होती थी, तो ये भी उसका एक पावरफुल होने का कारण माना जाता है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट करते हैं। हाँ, तो एक चीज मैं बताना चाहूंगी कि जो मगध थी इसकी जो फर्स्ट कैपिटल थी वो थी राजगृह, फिर बाद में इसको फोर्थ सेंचुरी में पाटलिपुत्र क्या कर दिया जाता है, शिफ्ट कर दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारे पास मौर्य एम्पायर। तो मौर्य एम्पायर का यहाँ पर हम बात करेंगे कि Maurya, Chandragupta Maurya founded the Maurya empire in 321 BC। तो 321 बीसीई के अंदर ईसा पूर्व मौर्य एम्पायर की स्थापना की गई थी और चंद्रगुप्त मौर्य जब राजा बने थे तो याद रखना 322 में, लेकिन आपको इतना ही याद रखना है। ठीक है, तो ही, ही एक्सटेंडेड, उसने अपना पूरा का पूरा साम्राज्य एम्पायर जो है वो बहुत दूर दूर तक एक्सटेंड कर लिया था। यानी कि क्या बताया गया है, north west up to the Afghanistan and Balochistan. तो पूरा का पूरा आप ये एरिया देख रहे हो, ये पूरा का पूरा एरिया जो है ये चंद्रगुप्त मौर्य ने ही क्रिएट किया था, पूरा एम्पायर बनाया था। हमें मौर्य एम्पायर के बारे में कहाँ से पता चलता है, तो बहुत सारे ऐसे आ, हमें सोर्सेस हमारे हिस्टोरियन को हाथ लगे जिसकी वजह से हमें मौर्य एम्पायर के बारे में इतनी सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। वही सब जानने वाले history have been the variety of the sources construct the history of the Maurya empire, this including the archaeological find. तो यहाँ पर जो जो एक्सकवेशंस के दौरान हमारे आर्कियोलॉजिस्ट को जो भी खुदाई के दौरान चीजें मिली जो कि मौर्य एम्पायर से रिलेटेड थी, वो हमें उसकी जानकारी देते हैं। नेक्स्ट आता है स्पेशली the sculptures, यानी कि बड़ी बड़ी मूर्तियां बनाई जाती थी कि ये चंद्रगुप्त मौर्य की मूर्ति है, यहाँ पर ये जो मिट्टी जो उनको आर्टिफैक्ट्स यानी कि जो चीजें हमें वहां से मिली तो उनके पता चलता था कि मौर्य एम्पायर में ये ये चीजें यूज होती थी, खास करके मूर्तियां, स्कल्पचर्स। कौटिल्य की जो अर्थशास्त्र थी तो उसने पूरा का पूरा मौर्य साम्राज्य को डिफाइन किया हुआ है अपनी अर्थशास्त्र में। इसके अलावा अगर मैं बात करूं किसकी, मेगस्थनीज की, जिसकी बुक का नाम था क्या, जिसकी बुक का नाम था इंडिका। ठीक है, मेगस्थनीज, ठीक है, मेगस्थनीज, मेगस्थनीज की बुक का नाम क्या था, बुक का नाम क्या था बच्चे, इंडिका। ठीक है, तो इंडिका में उसने पूरे के पूरे, वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आया था, कुछ सालों तक रहा यहाँ पर, उसने पूरे मौर्य एम्पायर को विजिट किया, एक एक चीज को बारीकी से जाना और फिर उसने अपनी इंडिका बुक में पूरे मौर्य साम्राज्य के एडमिनिस्ट्रेशन एक्टिविटीज के बारे में डिफाइन किया। साथ साथ में उसने क्या बताया कि मौर्य These the writing the, इसके अलावा इंस्क्रिप्शन से भी also mention about the Maurya empire, तो हमें इंस्क्रिप्शन से भी पता चलता है कि मौर्य एम्पायर कितना बड़ा था और कौन-कौन से राजा ने कौन-कौन सी अचीवमेंट्स की थी। There were the writing engraves on the surface. तो ये इंस्क्रिप्शंस क्या होते हैं बच्चे? इंस्क्रिप्शंस होते हैं कि कोई भी अगर आपका हार्ड सरफेस होता है, हार्ड सरफेस का मतलब समझते हो ना, जैसे कॉपर प्लेट हो गए, बड़े-बड़े पत्थर हो गए, शिलालेख हो गए, इन पर जो भी कुछ लिखा जाता है तो उसको क्या कहा जाता था? इंस्क्रिप्शन कहा जाता था। और इंस्क्रिप्शंस की स्टडी करने वाले को क्या कहा जाता है? एपिग्राफिस्ट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपिग्राफिस्ट कहा जाता है, राइट बच्चे? ये यहाँ पर आएगा, राइट। और बहुत सारे कॉइन्स मिले, तो कॉइन्स पर क्या लिखा हुआ था मौर्य साम्राज्य के बारे में, है ना, या किस राजा ने वो मौर्य साम्राज्य के किस रूलर ने उसको इंट्रोड्यूस किया था, तो उनके ऊपर भी उनका कंटेंट लिखा होता था। तो जो कॉइन्स की स्टडी करते हैं उनको क्या कहा जाता है? न्यूमिस्मेटिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चे? न्यूमिस, न्यूमिस्मेटिक, ठीक है, उसको क्या कहा जाता है? न्यूमिस्मेटिक कहा जाता है। तो ये हमारे परमानेंट रिकॉर्ड थे जो कि हमें एज it is वहां से मिले, ठीक है। कहीं कहीं पर इनकी डेट्स वगैरह भी लिखी जाती थी। Administration of the Maurya empire, तो इतने बड़े एम्पायर को, इतने बड़े एम्पायर को फाइव पॉलिटिकल मेजर सेंटर्स में डिवाइड किया गया। तो एक तो उनकी पाटलिपुत्र जो थी मेन कैपिटल थी, साथ साथ में तक्षशिला, उज्जैनी, तोशाली और स्वर्णगिरी। स्वर्णगिरी किसको कहा जाता है बच्चे? कर्नाटक को कहा जाता है। क्या किसको कहा जाता है? कर्नाटक को। क्लियर। तो ये पांच पॉलिटिकल सेंटर्स बनाए गए जिसमें क्या करते थे, पूरे इतने बड़े एम्पायर को स्मूथली रन किया जाता था, राइट। अब यहाँ पर administration control the strongest area, the capital and the provisional centres. तो कम्युनिकेशन, अच्छा एक चीज याद रखना, ये जो पाटलिपुत्र था ये प्रोविजनल सेंटर था और ये जो बाकी थे ये आपके पॉलिटिकल सेंटर्स थे, राइट बच्चे। तो अब देखिए ये सारे प्रोविजनल सेंटर थे। कम्युनिकेशन अलोंग द बोथ, तो जो कम्युनिकेशन होती थी यानी कि आना जाना जो होता था वो रिवराइन से भी होता था, लैंड रूट से भी होता था, और कभी-कभी जो दूर दराज के देशों में जाना होता था सी रूट्स भी फॉलो किया करते थे, ठीक है। तो army was an important ensuring the protection of the Megasthenes mention the. तो आर्मी के बारे में मेगास्थनीज ने अपनी बुक इंडिका में सिक्स कमिटीज के बारे में बताया हुआ है। तो पूरी की पूरी आर्मी होती थी, ये क्या होगी आपकी आर्मी। आर्मी को भी टोटल जो है वो छह भागों में बांटा गया था। तो इन सिक्स सब कमिटीज बनाई गई थी, तो जिसमें एक को जैसे कोई एलिफेंट का पूरा का पूरा कार्यभार संभालेगा, कोई हॉर्सेस का संभालेगा, है ना, कोई जो है उनको सैनिकों को खाना पहुंचाना होता था, है ना, तो इस तरीके से जो भी उनकी रिक्वायरमेंट्स होती थी उनको फुलफिल करना होता था। फिर चैरिटस वगैरह, रथकार वगैरह होते थे, उनका होता था। पैदल सैनिकों का पूरा का पूरा एक एक को जिम्मेदारी दी गई थी। इस तरीके से उसने छह की छह कमेटी को डिफाइन किया होता है, ठीक है। फॉडर्स भी होते थे, यानी कि चारा, जो एनिमल को चारा वगैरह डालना, तो उनकी भी एक कमेटी बनाई गई थी कि तुम्हें ये वाला काम देखना है, ठीक है। इस तरीके से उन्होंने छह कमिटीज, छह उनकी एक्टिविटीज को बताया है। अब यहाँ पर तो ये तो पूरा का पूरा था हमारा नॉर्थ इंडिया वाला पार्ट। अब यहाँ पर साउथ इंडिया में क्या कर रहे थे, क्योंकि साउथ इंडिया में ये नहीं था मौर्य एम्पायर, है ना, तो साउथ इंडिया में कौन रूल कर रहे थे, चीफ रूल कर रहे थे, है ना। तो chief, the chief and the king in the south, chief, a chief was powerful man who, तो चीफ होता था एक पावरफुल मैन होता था जिसकी पोजीशन जो थी वो हो सकता है हेरिडिटी भी हो सकती थी और नहीं भी हो सकती। मैंने ये क्यों कहा, क्योंकि जब एक राजा कहीं पर रूल कर रहा होता है तो दूसरे राजा ने अटैक करके उसको एक्वायर कर लिया, जीत लिया पूरा, है ना, तो वो हरारकी तो नहीं हुआ ना। अब कहने का मतलब कि वो डायनेस्टी तो नहीं रही जो पहले रूल कर रही थी, अब कोई और राजा आया वहां पर रूल करने लग गया, तो हो सकता है कि उस पर्टिकुलर राजा ने किसी को हरा दिया हो और अपनी ही डायनेस्टी रूल करता हो। तो यहाँ पर मे और मे नॉट इसलिए कहा गया है, ठीक है। तो हार जाता था तो दूसरे का रूल हो जाता था, अगर नहीं हारता था तो उनकी हेरिडिटी जो है वो चलती आती थी, यानी कि डायनेस्टिक रूल चलता था। तो ये हो भी सकता था, नहीं भी हो सकता था। ही रिसीव, तो वो क्या करते थे, वो वो भी एक राजा की तरह थे, क्योंकि वो भी गिफ्ट रिसीव किया करते थे from his the ordinate, from his the subordinate, unlike the king who usually collected the taxes. तो ये भी लोगों से, पीजन से, वहां से टैक्स लिया करते थे और इसी से जो फंड आता था उसी से डेवलपमेंट किया करते थे, है ना। तो आज भी यही होता है, पहले भी यही होता था कि गवर्नमेंट के पास जो टैक्स आता है वो पब्लिक का ही होता है, जिससे कि वो अपने राज्य में डेवलपमेंट करता था, ठीक है। उसके बाद the new kingdom emerges in the Deccan and the, अब नए नए जो है वो डेक्कन में, साउथ में नए नए किंगडम बनने लगेंगे, including the chiefs of the Cholas, Cheras और पांड्यास। तो यहाँ पर चोला, चेरा, पांड्या जो है वो सदर्न एरिया में, तमिलनाडु में, कर्नाटक में और आपका केरला, इसमें आंध्र प्रदेश में, तो चोला, चेरास और पांड्यास, इन इन राजाओं का यहाँ पर रूल स्टैब्लिश हो जाएगा। तो एक चोला, चेरास, पांड्या, इन पूरे को, यानी कि आप ये देखिए तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और क्या हो जाएगा आपका कर्नाटक हो जाएगा और केरला हो जाएगा। इन सबको मिलाकर के, इन सबको मिलाकर के क्या बनेगा, एक तमिलक्कम कंट्री बनाई जाएगी, है ना। तो पहले इन सबको मिलाकर के क्या बोला जाता था, तमिलक्कम बोला जाता था, ठीक है, तमिलक्कम, तमिलक्कम, राइट, इसको तमिलक्कम कंट्री बोला जाता था, ठीक है। नेक्स्ट वन मूव ऑन करेंगे, डिवाइन किंग। डिवाइन किंग किसको बोला गया है? King often try to identify themselves with the variety of the deities order to claim the high status. अब कुछ यहाँ पर देखो, मौर्य डायनेस्टी के डिक्लाइन होने के बाद, है ना, मौर्य डायनेस्टी के डिक्लाइन यानी कि पूरा उनका पतन होने के बाद फिर उनको कण्व और शुंग जो डायनेस्टी के रूलर्स थे उनको रिप्लेस करते हैं ना। तो अगर क्वेश्चन आता है कि मौर्य को किसने रिप्लेस किया तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, कण्व। हिंदी में भी लिख देती हूँ, इंग्लिश में भी, ठीक है, कण्व हो जाएगा और शुंग डायनेस्टी के रूलर जो थे वो रूल करने लगेंगे मौर्य रूलर्स के बाद में, ठीक है, कण्व और शुंग। तो दिस, अब ये जो रूल होंगे उसमें फिर उसके बाद भी, इनके बाद भी कोई और रूलर आएगा, तो ऐसे करते करते ना यहाँ पर हम कुषाणा रूलर्स के ऊपर बात करते हैं। तो कुछ राजा इनमें से ऐसे भी होते थे जो अपने आप को भगवान का दर्जा दिया करते थे कि हम पृथ्वी पर जब आए हैं तो हम एक तरीके से भगवान लोगों के लिए भगवान हो गए, है ना। तो किस तरीके से जैसे भगवान का ऑर्डर फॉलो किया जाता है, तो ये लोग भी ये चाहते थे, एक्सपेक्ट करते थे कि हम लोग ही तुम्हारे लिए भगवान हैं और हमारे ऑर्डर को तुम्हें ओबे करना चाहिए। So this strategy was used by the Kushanas. अब वो अपने आप को हाई जो क्लेम किया करते थे, हाई स्टेटस पर कि हम सबसे ऊपर हैं, तो इनमें से कुशाना रूलर इस तरह का क्लेम किया करते थे, जो कि फर्स्ट सेंचुरी बीसी से फर्स्ट सेंचुरी सीई तक का इनका रूलिंग पीरियड बताया गया है। Who ruled over the kingdom extended the Central Asia, जो कि रूल करते थे कहाँ पर, सेंट्रल एशिया से नॉर्थ वेस्ट इंडिया, यानी कि पूरा का पूरा सेंट्रल एशिया और आपका नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट इंडिया, ये पूरा का पूरा रूल किया करते थे। Colossal statue of the Kushana, ये क्या है, पूरा का पूरा कॉलेजियल स्टैचूज है, ठीक है। ये हमें कहाँ मिला, ये उत्तर प्रदेश और अफगानिस्तान से ऐसे स्टैचूज मिले हैं, जिससे ये पता चलता है कि अपनी बड़ी बड़ी मूर्तियां ये मंदिरों के आगे रखवा दिया करते थे, जिससे जो भी लोग वहां पर डिवोटीज आएंगे, विजिटर्स आएंगे, तो पहले इनको इनके सामने सर झुकाएंगे, फिर आगे जाएंगे, तब वो भगवान को वर्शिप करेंगे, है ना। तो इससे पता चलता है कि वो लोग अपने आप को एक गॉड की तरह से ट्रीट किया करते थे, है ना। और इसीलिए इन्होंने क्या किया, इसीलिए इन्होंने देवपुत्र की टाइटल ली थी, है ना, इसीलिए इन्होंने देवपुत्र की भी टाइटल ली थी, राइट। देवपुत्र का मतलब क्या होता है, son of God. Clear. Now fourth century evidence the largest status including the Gupta. अब फोर्थ सेंचुरी में गुप्ता रूलर्स आते हैं, तो गुप्ता रूलर्स भी अपने आप को बहुत ही जो है वो महान समझते थे। इसमें सबसे महान राजा बताया गया किसको, सबसे महान राजा बताया गया समुद्रगुप्त को, है ना। तो उनसे पहले चंद्रगुप्त सेकंड भी आ चुके थे, जिनकी बेटी प्रभावती गुप्ता थी, है ना। तो चंद्रगुप्त सेकंड भी एक बहुत ही महान शासक था, लेकिन अगर उससे भी जहां पर बताया गया उससे भी ज्यादा महान कौन था, समुद्रगुप्त था। समुद्रगुप्त के बारे में हमें कहाँ से पता चलता है, तो उनके कोर्ट पोएट थे कौन, हरिसेन। तो उन्होंने इलाहाबाद इंस्क्रिप्शंस या फिर आप कह सकते हो कि प्रयाग प्रशस्ति पिलर जो होता था, वहां पर उसने पूरी तरीके से डिफाइन किया कि समुद्रगुप्त एक ऐसा राजा है जो उनके जैसा पूरी दुनिया में, पूरे संसार में राजा नहीं है। तो समुद्रगुप्त को बहुत बढ़ा चढ़ाकर उन्होंने बताया है। इसके अलावा यहाँ पर सामंताज की बा, आ, हम बात करें, डेक्कन, डेक्कन मतलब महाराष्ट्र साइड में, तो आपने देखा होगा सामंता वगैरह होते थे। तो सामंत भी कौन होते थे, एक तरह के वहां के हेड होते थे, जिनको रेवेन्यू टैक्स कलेक्शन का उनके पास राइट था, वहां के रिसोर्सेज को यूज करने का राइट था। तो आपने बहुत सारी मूवीज में फॉर एग्जाम्पल की आपने बाजीराव मस्तानी देखी होगी, तो सामंत थे ना वहां पे, है ना, बाजीराव सेकंड थे ना, फिर बाद में उनकी पेंशन बंद कर दी जाती है, नाना साहब फिर उनका बदला लेते हैं, ये वो करके। मतलब कहने का मतलब सामंत जो होते थे, तो Samant man who maintain themselves through the local resources including the control over the land, तो ये भी वहां के राजा होते थे। अब पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इस तरह से रूल किया जाता था अलग अलग राजाओं द्वारा। Changing countryside a popular perception of the king. अब यहाँ पर चेंजिंग कंट्री साइड मतलब गांव की साइड में किस तरह के चेंजेस हो रहे थे, यहाँ पर देखिए। अभी तो हमने सिटीज की तरफ किया, टाउन की तरफ किया, तो historian examine the story contain the anthologies such as the Jataka and the Panchatantra. तो जातक कथाओं से, पंचतंत्र से हमें सोसाइटी को बारे में जानने uh, के लिए बहुत सारी ऐसे एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जिससे कि हम उस टाइम की सोसाइटी के बारे में जान सकते हैं। तो यहाँ पर जातक जातक जो होती थी वो पाली भाषा में लिखी जाती थी around the middle first millennium BC. तो इसको कब लिखा गया था, ये यहाँ से डेट पूछी जाती है कि जातक को कब लिखना शुरू किया था, जो कि पाली भाषा में लिखी जाती थी और इसको फर्स्ट मिलेनियम सीई से लिखना इसको स्टार्ट किया था। वन स्टोरी, इसमें एक स्टोरी है जिसका नाम है गंता तिंदु जातका। इसमें क्या बताया गया है, इसमें एक ऐसी कहानी का वर्णन किया गया जिसमें क्या होता है, एक विक्ड किंग होता है जो कि अपनी प्रजा को बहुत परेशान करता है और इस तरीके से प्रजा जो होती है वो उसके मरने की दुआएं करती है कि बस हमारा इस राजा से पीछा छूट जाए, बस भगवान इसको उठा ले, है ना, करके कुछ ऐसा। तो क्यों मांगते थे, क्योंकि राजा जो था वो बहुत ही क्रूल था, है ना, अपने प्रजा के बारे में बिल्कुल नहीं सोचता था, हमेशा उनके ऊपर ज्यादा ज्यादा रेवेन्यू टैक्स वो इम्पोज करता रहता था, तो जनता बहुत ज्यादा परेशान थी। इससे ये पता चलता है, कहने का मतलब इसका एसेंस क्या निकला, इस स्टोरी को पढ़कर ये पता चलता है कि राजा का प्रजा के साथ कैसा रिलेशन था, अच्छा था बुरा था। तो पता लग गया ना कि इसमें कहानी के माध्यम से क्या बताया गया है। नेक्स्ट सर हम बात करते हैं strategies for increasing the production. अब प्रोडक्शन को, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए वो क्या-क्या स्ट्रेटजीज फॉलो किया करते थे, है ना। तो यहाँ पर from the six century BC ploughing agriculture became the prevalent, it was used in the fertile alluvial river valley such as those the Gangas and the Kaveri. तो जो गंगा और कावेरी के आसपास के जो इलाके थे, क्योंकि रिवर वाटर जो होता है वो बहुत ही ज्यादा फ्रेश वाटर होता है और जो उसके आसपास का एरिया होता है उसमें सॉइल में ना मिनरल्स बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, क्योंकि रिवर वाटर जो होता है वो अपने साथ काफी सारे मिनरल्स लेकर आती है, है ना। तो जिस, जैसे जैसे वो फ्लो करेगा तो उसके साथ कंकड़, मिट्टी, पत्थर जो है बहुत सारे ऐसे मिनरल्स लेकर आएगी। तो एक, एक टाइम आएगा जब वो उसको डिपॉजिट करती जाती है किनारों के ऊपर, और ये बहुत बड़ा जो है वो क्या बन जाता है, एक सिल्ट बन जाता है। जब यहाँ पर कोई एग्रीकल्चर की जाती है तो उसकी प्रोडक्शन जो है वो बहुत अच्छी निकलती है। तो इस वजह से वहाँ का प्रोडक्शन अच्छा होने की वजह से राजा के पास टैक्स रेवेन्यू भी अच्छा आता है और साथ साथ में वो एक्सपोर्ट भी करते रहते हैं। तो ये सारा बताया गया है। तो आयरन में अब इसमें प्लो में क्या किया गया, प्लो के अंदर ना आयरन जो है वो प्लोशेयर लगाया गया, यानी कि आयरन की एक ऐसी नुकीली चीज वहां पर लगा दी जाती थी जिससे जैसे जैसे किसान फार्मर जो है इसको प्लो करता रहता था वैसे वैसे जमीन अंदर तक डीप तक खुदाई हो जाती थी, जिसकी वजह से प्लांट को ग्रो करने में जो भी उनको न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते थे वो सॉइल से अच्छे से मिल जाते थे। नेक्स्ट बात करेंगे differences in the rural society. तो डिफरेंसेस अब रूरल सोसाइटी के अंदर यानी कि गांव विलेज एरिया के अंदर भी सोसाइटीज में कैटेगरीज बनी हुई थी, है ना। तो कौन कौन सी कैटेगरीज बनी हुई थी, तो एक होते थे लेबर्स होते थे, ठीक है, agriculture like the landless, agriculture, labours, small peasants and large landlord. तो तीन कैटेगरी बनी हुई थी। एक तो वो था जिनके पास बिल्कुल लैंड नहीं थी, एक वो थे जिनके पास एवरेज थे, वो लैंड तो थी लेकिन कम थी, एक वो थे लैंडलॉर्ड थे जिनके पास बहुत ज्यादा जमीनें होती थी। तो the term गंता गहपति, अब एक टर्म आती है आपके पास गहपति, ये वर्ड पूछा जाता है, गहपति कौन होता है बच्चे, हेड ऑफ द फैमिली होता है। ये जो है पाल, आ, पाली टेक्स्ट के अंदर गहपति किसको बोला गया है, फार्मर की ही कैटेगरी होती थी। तो एक ऐस मतलब हेड ऑफ द फैमिली होते थे, जैसे हमारे दादाजी हो गए ना, दादाजी के बाद हमारे ताया जी हो गए या हमारे पापा हो गए, इस तरीके से। तो हेड ऑफ द फैमिली होता है, उन्हीं के आ, आ, मतलब नाम पर ना सारी चीज़ होती थी। फॉर एग्जांपल प्रॉपर्टी भी होती थी, घर भी उन्हीं के नाम होता था, कैटल्स भी उनके नाम होते थे, ज्वेलरी वगैरह भी उनके अंडर में होती थी, शॉप्स हो गई, कुछ मतलब एक्स वाई जेड जो भी कुछ होता था वो उन्हीं के नाम पर होता था, उन्हीं के अंडर में होता था। तो उनको कहा जाता था गहपति। तमिल लिटरेचर में संगम जो टेक्स्ट होता था उसके अंदर भी तीन कैटेगरीज बताई गई। जो साउथ में जो तमिल संगम लिटरेचर जो है ना, तो उसको उसके अंदर भी गांव की तीन कैटेगरीज को डिफाइन किया गया। तो उसमें कैसे बोला जाता था, जैसे अभी हमने साउथ में पढ़ा, ये तो नॉर्थ में था, साउथ में इन कैटेगरीज को क्या बोला जाता था, साउथ में इन कैटेगरीज को लैंड ऑनर्स जो होते थे उनको वेलौर कहा जाता था, प्लोमैन होते थे उनको उझावर कहा जाता था, और स्लेव्स को क्या कहा जाता था, अदमई कहा जाता था। क्लियर है? नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे land grant and the new rulers elite. अब देखो लैंड ग्रांट जो होता था वो कब, सेकंड सेंचुरी से, मतलब ये जो रूलर्स वगैरह आए थे ना, तो यहाँ से स्टार्ट हो गया था, है ना। तो सेकंड सेंचुरी से स्टार्ट हो गया था कि पहले जो ब्राह्मण हवन यज्ञ वगैरह करने आते थे तो उनको लैंड ग्रांट करने का सिस्टम जो है वो शुरू कर दिया था, उनको लैंड वगैरह दी जाती थी। तो इनको जो लैंड दी जाती थी उसको क्या कहा जाता था, ब्राह्मणों को जो लैंड दान, भूमि दान करी जाती थी उसको क्या कहा जाता था, अग्रहारा कहा जाता था। क्या कहा जाता था, अग्रहारा कहा जाता था। ठीक है, राजा को पूरा राइट होता था, मेल को राइट होता था कि वो अगर उसके पास लैंड है तो वो ग्रांट कर सकता था। लेकिन एक रेयर केस ऐसा मिला है हमें प्रभावती गुप्ता का। ठीक है, प्रभावती गुप्ता, तो प्रभावती गुप्ता कौन थी, यहां से क्वेश्चन आता है। तो इनकी दो डेजिग्नेशन, मतलब इनको दो तरीके से हम डिफाइन करेंगे। तो बेटी किसकी थी, ठीक है, डॉटर किसकी थी और क्वीन कहाँ की थी। तो डॉटर थी ये चंद्रगुप्त सेकंड की। किसकी थी ये, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड की डॉटर थी। ठीक है, अगर क्वीन आ जाएगी तो वाकाटक, ठीक है, वाकाटक ये क्या थी, क्वीन थी, राइट बच्चे, वाकाटक क्वीन थी। तो वाकाटक के एक प्रिंसेस से इनकी शादी होती है तो वहां की क्वीन मानी जाती है। एक ये रेयर केस ऐसा बताया गया है इसमें जिसको कि लैंड ग्रांट करने का यहाँ पर राइट दिया गया था। बाकी किसी भी जो फीमेल होती थी उनको लैंड ग्रांट करने का कोई भी उनको राइट नहीं दिया गया था। तो grant land were started from the early century of the common era, many of which recorded in the inscription. तो ये हमें कहाँ से पता चला कि किस राजा ने किसको लैंड ग्रांट करी थी, किसने करी थी, कब करी थी, ये हमें इंस्क्रिप्शन से पता चलता है। तो प्रभावती गुप्ता का रिकॉर्ड भी हमें इंस्क्रिप्शन से पता चला है। तो record have been survive the generally about the grant the religious institution to the Brahmanas. तो मैंने कहा ना कि जो भी मंदिरों वगैरह को या ब्राह्मणों को रिलीजियसली जो ग्रांट की जाती थी मंदिर को बनाने के लिए या फिर ब्राह्मणों को देने के लिए, उसको क्या कहा जाता था, अग्रहारा कहा जाता था। ठीक है, क्या कहा जाता था, अग्रहारा।
राइट। तो the inscriptions also give that idea. तो इस तरीके से जो हमें इंस्क्रिप्शन से मिला कि, अ, जो वहाँ की पॉपुलेशन थी वो राजा से सहमत थी नहीं थी, किस राजा ने कौन सी विक्ट्री हासिल करी, किस राजा ने किसको लैंड ग्रांट करी, ये सारी चीज़ें हमें इंस्क्रिप्शन से पता चलती हैं। नेक्स्ट अब बात करेंगे कि the urban population elite and the craft production, craft person. तो आर्ट, द आर्टिफैक्ट्स रिकवर्ड। अब ये जो बार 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 आर्टिफैक्ट्स वर्ड आ रहा है ना बच्चे, इसका मतलब ये होता है कि खुदाई के दौरान जो भी हमारे आर्कियोलॉजिस्ट को चीजें मिली, वस्तुएं मिली, उसको कहा जाता है आर्टिफैक्ट्स, ठीक है। तो artefacts from the excavations including the fine pottery. तो इस तरह के हमें फाइन पॉटरीज के हमें, अ, प्रूफ भी मिले। ऐसा माना जाता है कि ये जो थी बहुत ज़्यादा कॉस्टली थी और इसको नॉर्मल लोग अफोर्ड नहीं कर सकते थे, गरीब लोग इसको, ये बहुत ही कम पाए गए थे, है ना। वैसे तो मिट्टी के बर्तन हमें काफ़ी मिले, लेकिन इस तरह की फाइन क्वालिटी के जो बर्तन होते थे वो बहुत ही कम मिले। इससे पता चलता है कि ऐसे महँगे बर्तन जो है वो रिच लोग ही यूज किया करते थे। विद द ग्लोसी फिनिश, क्यों? क्योंकि इनकी जो टेक्निक्स होती थी काफी महँगी होती थी और इनको कहा जाता था northern black polish ware. Probably, probably का मतलब होता है शायद, used by the rich people. तो आर्टिफैक्ट्स ऑल्सो, तो हमें इसके अलावा बोल्स के अलावा हमें ऑर्नामेंट्स, टूल्स, वेपन, वेसल्स, ये सारी चीजें हमें मिलती हैं, जिससे पता चलता है कि इन इन चीजों को भी वहां पर यूज किया जाता था। ऑर्गेनाइजेशन, जो क्राफ्ट प्रोड्यूसर्स की ऑर्गेनाइजेशन होती थी उसको क्या बोला जाता था? गिल्ड और श्रेणी कहा जाता था, है ना। जो, अ, इस तरह का, अ, जो मतलब मर्चेंट होते थे, है ना, जो एक काम को दूसरे तक पहुंचाकर, दूसरे को तीसरे तक पहुंचाकर, इस तरह का उनका एक ग्रुप होता था, उसको क्या कहा जाता था? श्रेणी या फिर गिल्ड कहा जाता था, ठीक है। तो ये रॉ मटेरियल से लेकर के, रॉ मटेरियल से फिर वहां से वहां, वहां से वहां, वहां से, मतलब फाइनल तक, तक बनाते बनाते ये सारा काम खुद किया करते थे। तो इनकी एक ऑर्गेनाइजेशन होती थी जिसको श्रेणी और गिल्ड कहा जाता था। Trade in the subcontinent. तो from 6th century BCE, land and the river, uh, riverine route crossed the subcontinent and extended in the various direction both overland and the overseas. मैंने कहा ना कि लैंड रूट भी फॉलो किया करते थे, रिवराइन रूट भी और सी रूट भी फॉलो किया करते थे। अगर उनको बाहर के देशों के साथ ट्रेड करना होता था तो सी रूट फॉलो किया करते थे, लोकल होता था तो वो लैंड रूट करते थे। अगर उनको एक स्टेट से दूसरे में जाना होता था तो वो रिवराइन रूट यूज किया करते थे। तो हम यहाँ पर बात करेंगे कि those who travel, uh, those who travel route including the peddlers who probably travelled in the, तो ये जो ट्रैवल, जो, अ, व्यापार किया करते थे, तो आपने कारवां नाम सुना होगा, है ना, कारवां नाम सुना होगा। तो ये कारवां क्या होता था, जो लोग पैदल मर्चेंट होते थे, पैदल, अ, मतलब बुलक कार्ट्स वगैरह पे जाते थे, कारवां में इकट्ठे होकर चलते थे। क्यों होते थे? क्योंकि इनको आगे कोई इनके साथ में लूट खसोट ना करे, है ना, इनका सामान कोई चोरी करके ना ले जाए, तो ये लोग ग्रुप में चलते थे, तो ग्रुप में डर नहीं लगता था, इसलिए लोग इकट्ठे होकर चलते थे। तो फुट मर्चेंट्स जो होते थे, foot and the merchants who travelled with the karwans of the bullock cart, तो ये इनको कारवा कहा जाता था। तो ऐसे भी ट्रेड होता था। There were also the seafarers, तो सेफरर्स जो सी वोयाजेस किया करते थे कि किसी राजा ने किसी पर्टिकुलर पर्सन को बोला कि तुम्हें अदर कंट्री में जाके इस तरह से हमारे ट्रेडिंग रिलेशंस बनाने हैं, तो वो उनका मैसेज करने के, करने के लिए ट्रेड का दूसरे कंट्रीज में जाया करते थे, वहां के राजा से मिल करके इस तरह से बातचीत किया करते थे। तो जिनको स्पॉन्सर किया जाता था राजा से, काफी अच्छा पैसा दिया जाता था, है ना, तो उनको प्रॉफिट होता था, है ना, डबल प्रॉफिट होता था। तो कैसे होता था, तो उनको वहां तक जो पहुंच जाते थे, हाँ वहां तक पहुंच जाते थे,
पढ़ने आए हैं, पढ़ रहे हैं।
ठीक है पढ़िए, राइट। तो उनको क्या कहा जाता था, सेफरर्स कहा जाता था। अब ये सक्सेसफुली जो मर्चेंट्स होते थे, जो प्रॉपरली क्या करते थे, जो भी उनका काम दिया जाता था, अगर वो वहां तक सक्सेसफुली पहुंच गए तो इनको क्या कहा जाता था, इनको मसत्वन कहा जाता था। Successful merchant designated the Masatvan in Tamil. तो तमिल भाषा में जो सक्सेसफुली मर्चेंट होते थे, जो वहां तक सही सलामत पहुंच जाते थे, ऐसा भी होता था कि सी, अ, में साइक्लोन आ जाता था, तूफान आ जाता था, तो उनकी जान को खतरा भी होता था, तो ऐसे में उनकी डेथ भी हो सकती थी, लेकिन जो सही सलामत पहुंच जाते थे, तमिल भाषा में उनको मसत्वन कहा जाता था, सेठीज कहा जाता था, अ, सेठीज कहा जाता था और सातवाहन कहा जाता था प्राकृत भाषा में, ठीक है। तो ये तीन आपको याद करने हैं। नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे कि कॉइन्स एंड द किंग्स। अब हम कॉइन्स और किंग्स में पत-, म-, बात करेंगे। तो अब जो व्यापार होता था तो उसमें जो है दूर दूर दराज के देशों के साथ में जो व्यापार होता था वो उसके लिए कॉइन्स को इंट्रोड्यूस किया गया। तो किस राजा ने कौन से कॉइन्स को इंट्रोड्यूस किया यहाँ पर हम जानते हैं। तो सबसे पहले पंचमा कॉइन्स को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, है ना। Panchama coins made the silver copper in the six century BC onwards. तो ये सिक्स सेंचुरी से ही स्टार्ट हो गए थे पंचमा कॉइन्स। और पंचमा कॉइन्स जो है वो दो मेटल को मिलकर बनाए जाते थे, आ, कौन कौन से, सिल्वर प्लस कॉपर को। तो उसके बाद, अ, among the earliest to be minted and use, numismatist बोला जाता था, है ना। तो मैंने अभी बताया ना, न्यूमिमेस्टिस्ट जो होते हैं वो कॉइन की स्टडी करने वाले को न्यूमिमेस्टिस्ट बोला जाता है, ठीक है। तो उन्होंने कॉइन्स पर लिखे हुए जितने भी कंटेंट होते थे, किस राजा ने लिख, अ, मतलब किस राजा का नाम वहां पर अंकित किया गया है, कॉइन्स के अंदर क्या लिखा गया है, तो इस तरह की स्टडी करने वाले को न्यूमिमेस्टिस्ट बोला जाता है। तो have study, uh, those coins constructed the possibly commercial network. तो इसको क्यों यूज किया गया, यानी कि कॉइन्स को क्यों इंट्रोड्यूस किया गया, कमर्शियल एक्टिविटीज की वजह से। First gold coin issued by, तो क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट गोल्ड कॉइन किसने इशू किया, तो ये आ जाएगा आपके कुशाना रूलर्स ने, है ना। तो कुशाना रूलर्स, कुशाना डायनेस्टी के रूलर्स ने पहली सेंचुरी में फर्स्ट गोल्ड कॉइन को इंट्रोड्यूस किया था, right. So these were the virtually identify. तो अब इसके बाद ये जो इनके एक वेट होता था ना, तो these were virtually identical in the return with those issued the contemporary Roman emperor and the Parthian rulers of Iran. तो ईरान के जो पार्थेनियन रूलर्स थे या फिर रोमन एम्परर थे, उन्होंने जिस तरह के कॉइन्स चलाए थे उसी की कॉपी करके कुशाना रूलर्स ने अपने यहाँ पर सिक्कों का प्रचलन स्टार्ट किया। Coins were, uh, also introduce the coins जो है वो, uh, जो ये जो होते थे, uh, सक्स-, जो मर्चेंट्स वगैरह होते थे, बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते थे, ये भी उनको इंट्रोड्यूस करवा दिया करते थे। Some most spectacular gold coins were issued by the Guptas. तो स्पेक्टुलर का मतलब होता है अट्रैक्टिव, बहुत सुंदर से कॉइन्स जो बनाए गए थे गोल्ड कॉइन्स, उनको उन्होंने किस, अ, किसने बनाया उनको, तो ये गुप्ता रूलर्स। तो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए और जो स्पेक्टुलर गोल्ड कॉइन थे उनको किसने इंट्रोड्यूस किया, गुप्ता रूलर्स ने, ठीक है।
इस तरह के कॉइन्स होते थे, राइट बच्चे। चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे डिसाइफर द ब्राह्मी स्क्रिप्ट। अब ब्राह्मी स्क्रिप्ट को कैसे डिसाइफर किया गया, तो ब्राह्मी स्क्रिप्ट, ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट होती थी, तो एक एक वर्ड को अदर अदर लैंग्वेजेस के साथ मिलाया गया, उसका जो है उसको मैच किया गया कि इसका, इसका जो एक लिखने का तरीका है वो म की तरह दिखाई देता है, क की तरह, च की तरह, है ना। तो फिर एक एक चीज को डिसाइफर किया गया, पहचाना गया, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारे लैंग्वेजेस को, स्क्रिप्ट को मैच किया गया, जैसे बंगाली हो गई, देवनागरी हो गई, and compared with the, uh, with their letters, older letters, और उनके ओल्ड लेटर को इनके साथ में कंपेयर किया गया, तब जाकर इसके सेंटेंस का पर्टिकुलर एक मीनिंग पता किया गया। तो it was after the decades the carefully investigation by the several epigraphist James Prinsep was able to decipher Ashoka inscription in 1838। 1838 के अंदर अशोका के इंस्क्रिप्शंस को डिसाइफर किया गया, किसके द्वारा? जेम्स प्रिंसेप के द्वारा। और ये जो अशोका के इंस्क्रिप्शंस जो ब्राह्मी और खरोष्टी स्क्रिप्ट में लिखे हुए थे, तो ये इस तरीके से लिखे हुए थे। अब हम यहाँ पर खरोष्टी स्क्रिप्ट को यहाँ देखेंगे कि खरोष्टी स्क्रिप्ट कैसी होती थी। ये ऐसी होती थी खरोष्टी स्क्रिप्ट, है ना। तो the Kharosthi script used inscription in the north west. तो अभी हमने ब्राह्मी स्क्रिप्ट को देखा है ना, अब हम क्या करते हैं खरोष्टी स्क्रिप्ट को। खरोष्टी स्क्रिप्ट को कहाँ यूज किया जाता था? नॉर्थ वेस्ट एरिया में। यहाँ से क्वेश्चन आता है, ठीक है। Here the coins of the Indo Greek, uh, kings were found the rule of the, यहाँ पर कॉइन्स से, से पता चला है कि यहाँ पर इंडो ग्रीक जो है वो रूल किया करते थे। सेकेंड सेंचुरी से फर्स्ट सेंचुरी बीसीई के बीच में इनका रूलिंग था, और यहाँ के रूलर जो थे वो खरोष्टी स्क्रिप्ट को यूज किया करते थे। These coins contain the name of the king. तो यहाँ के कॉइन्स पर जो लिखा हुआ था वो, अ, ग्रीक किंग्स थे, है ना, इंडो ग्रीक राजा थे, तो उन्होंने अपना नाम यहाँ पर लिखवाया था। तो king written the kings Kharosthi script and Prakrit was identify those coin. फिर बाद में पता चला कि ये जो भाषा है ये प्राकृत से मिलती जुलती है और उसी भाषा में उन्होंने अपना नाम वगैरह ऐसा कुछ लिखवाया हुआ है। क्लियर बच्चा? नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं the limitation of the inscription. According to the inscription Devapriya, तो मैंने पहले ही स्लाइड में बताया था कि अशोका ने अपने आप को अपने इंस्क्रिप्शंस के अंदर देवप्रिया और पियदसी के नाम से लिखवाया। देवप्रिया का मतलब होता है बिलव्ड ऑफ द गॉड और पियदसी का मतलब होता है प्लेजेंट टू बी होल्ड, है ना। इस तरीके से उन्होंने अपने आप को लिखवाया था। अशोका के ज्यादातर इंस्क्रिप्शंस जो होते थे वो प्राकृत भाषा में लिखे होते थे and most of the Prakrit inscriptions were written in the, और ज्यादातर प्राकृत जो इंस्क्रिप्शंस होते थे उनकी स्क्रिप्ट होती थी Brahmi script. After examining all the inscriptions and finding that the match the terms of the content, और बहुत सारे फिर इंस्क्रिप्शंस को मैच किया गया, उनके कंटेंट को, उनके स्टाइल को, उनके लैंग्वेज को, paleography, epigraphist have concluding that they, they were issued by the same ruler. तो बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस को पढ़ने के बाद पता चला कि ये रूलर सेम है, एक ही राजा है और उसने अलग-अलग तरीकों से अपने आप को इस तरह से लिखवाया हुआ है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हमारा क्या था, पूरा का पूरा हमारा ये चैप्टर था। नाउ It's time for practice, है ना। तो प्रैक्टिस के लिए आपको क्या करना है, जब पूरा हमें चैप्टर पूरा रिवाइज हो गया है ना, अब रिवीजन करनी है ना, हार्डवर्क नहीं करना, अभी आपको स्मार्ट वर्क करना है ना। तो हमने पूरा मोटा मोटा सा देख लिया, रिवाइज कर लिया। अब आपको ये देखना है कि आपने कितना समझा, तो उसके लिए आपको प्रैक्टिस लगानी होगी। प्रैक्टिस कहाँ से करनी है, प्रैक्टिस करनी है आपको प्रतिज्ञा बैच के अंदर से, है ना। तो प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के लिए आपको जो सिक्सटी डेज का हम प्लानर दे रहे हैं वो आपको प्रतिज्ञा के अंदर दे रहे हैं। तो जाकर के प्रैक्टिस करने के लिए, जिसमें हम आपको वन सेवेंटी क्या कर रहे हैं, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की तरफ से आपको 170 मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं, वो भी ऑनलाइन, है ना। और आपको 70 मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं ऑफलाइन, यानी कि हमें नहीं पता कि आपका जो एग्जाम होगा वो ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा। तो दोनों तरीके से आपको तैयार करेंगे, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। तो हाइब्रिड मोड पर आपको टेस्ट कंडक्ट करवाए जा रहे हैं, तो जाकर के जल्दी से इसको परचेज कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा बूस्ट कर दीजिए। तो ये आपका क्रैश कोर्स है, है ना। क्रैश कोर्स आपको पता है कि एक बहुत अच्छी रिवीजन ले जाने के लिए और सारी चीजों को रिकॉल करने के लिए क्रैश कोर्स जो है वो बहुत बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। इसलिए आज ही जाकर के इंडिया के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पर अड्डा 24/7 CUET के लिए उनके स्टूडेंट को दिया जा रहा है ये क्रैश कोर्स, और वो भी इतने कम प्राइजेस पर। कितने कम प्राइजेस पर? तो मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। जैसे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे तो वहां पर देखिए अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया, उसके बाद आपके पास इस तरह की स्क्रीन आ गई। देन उसके बाद आपको क्या करना है, यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे क्लिक करना है। देन उसके बाद अब यूजी आर्ट्स पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर आ जाओगे तो आर्ट्स पर क्लिक करना है। साइंस के हो, कॉमर्स के हो, आर्ट्स के हो, सभी के लिए ये है आपका प्रतिज्ञा का क्रैश कोर्स, है ना। तो ये आपका क्या है, Pratigya, India number one crash course for CUET exam. अब होगी तैयारी प्लस मोड पर। अब ये प्लस मोड पर क्यों कहा मैडम, अभी तक तो एक था यहाँ पर, अब ये प्लस मोड इसलिए कहा गया क्योंकि प्रतिज्ञा में जो महापैक वाले बच्चे हैं अब उनको भी ये टेस्ट दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर देखिए पूरी तरीके से बताया गया है। तो आपको क्या करना है, विद टेस्ट सीरीज आपको ये करनी है, जिसमें आपको कोर्स भी, क्रैश कोर्स भी मिलेगा और आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी इसमें, है ना, पूरा का पूरा। तो यहां पर इसलिए इसको अब प्लस मोड पर बताया गया। इसको बाय नाउ करने के लिए आपको क्या करना है, इसको बाय नाउ करने के लिए, एनरोल करने के लिए Y four eight nine coupon code को यूज करना है। जैसे आप इसको अप्लाई करेंगे, ये देखिए आपके पास पूरे 17% के डिस्काउंट पर, पहले 15 था, फिर ये कोड लगा करके आपका 17% का डिस्काउंट हो गया। बच्चे देखो अभी तैयारी करने का टाइम है तो अभी तैयारी कर लो, क्योंकि अगर आप पैसों को 3000 को देख रहे हो ना, तो बच्चे इन 3000 को मत देखिए, आप अपने उस करियर को देखिए, उस सपने को देखिए जो आज आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और उस इंपॉर्टेंट से सपने को पूरा करने के लिए बच्चे आपको हार्डवर्क तो थोड़ा करना ही होगा, है ना। तो आप एक कदम बढ़ेंगे, 10 कदम हम आपके साथ बढ़ने के लिए तैयार है, लेकिन आपको उस दरवाजे तक तो आना पड़ेगा ना, जहां से हम आपका हाथ पकड़कर आपकी यूनिवर्सिटी तक आपको पहुंचा कराएंगे, है ना। तो आपको उसके लिए क्या करना होगा, प्रतिज्ञा के प्लस ऑप्शन को ज्वाइन करना है और जल्दी से हमारे साथ प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए। ट्वेंटी थर्ड से इसकी क्लासेस शुरू होने वाले, इससे ऐसा ना हो कि क्लासेस स्टार्ट हो जाए और फिर आपके लिए बहुत देर हो जाए, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye to all.